हाई दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने जाना था reflection and reflection of light on different type of objects क्या आप जानते हैं plain mirrors पर light कैसे reflect करता है दोस्तों मेरा अनन संपत कुमार है और आज का टॉपिक है law of reflection of light जब light mirror के उपर incident करते हैं तो reflect होता है आप तो यह जानते है हो एक light में कहीं तरह के rays होते हैं चलिए एक ray a consider करते हैं जब एक light ray a mirror के ओपर point o के ओपर गिरता है तब वो reflect होता है पर यह incident और reflection angle किस तरह से होते हैं इसे जानने के लिए हम एक line draw करते हैं जो की mirror को perpendicular रहता है जिसे हम normal करते हैं जब एक light ray a mirror के ओपर point o के ओपर incident किया गया है तब वो normal से कुछ angle करता है चलिए वो angle eye करते हैं उसी तरह reflected ray भी normal से कुछ angle बनाता है उसे हम angle r कहेंगे और यह दो angle equal रहेंगे पर opposite direction रहें ancient Greek 300 BC में Euclid नमक यक्ती ने loss of reflection of light दिया है जिसमें दो point है first point में बताया गया है यहाँ पर incident ray, normal और reflected ray तीनों एक ही face में रहते हैं और एक ही side में रहते हैं और दूसरा point है incident ray, reflected ray दोनों के angle equal होते हैं with respect to normal और यह दो points हमें loss of reflection of light कहते हैं आज हमने जाना था loss of reflection of light on plane surface mirror अगर वही mirror curved होता है तो light किस तरह से reflect होता है इसके बारे में हम अगले वीडियो में जानेगे तब तक जुड़े रहिए open mind, see you न्यू अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दिए गए लिंक्स को क्लिक कीजिए और हमारे वीडियो को enjoy करते रहिए